सभी को मेरा नमस्ते। साइकोलॉजी या मनोविज्ञान को मूल रूप से झूठ के अध्ययन का विज्ञान या स्टडी ऑफ lies कहा जा सकता है, क्योंकि मनुष्य जो है वो सबसे ज़्यादा जो काम करता है वो झूठ बोलने का काम करता है। अब जैसे झूठ जो है वो प्रतिकूल परिस्थिति में भी बोला जाता है, झूठ झूठ अनुकूल परिस्थिति में भी बोला जाता है, अनएडवांटेजियस सिचुएशन में भी बोला जाता है, एडवांटेजियस सिचुएशन में भी बोला जाता है। तो झूठ, जो झूठ प्रतिकूल परिस्थिति या अनएडवांटेजियस सिचुएशन में बोला जाता है वो अक्सर इंटेंशनल झूठ होता है, यानी जानबूझ करके बोला गया झूठ। जानबूझ करके बोला गया झूठ उतना खतरनाक नहीं है। इसका कारण यह है क्योंकि जानबूझ करके बोले गए झूठ के बारे में पता लगाना कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपसे ये कहूँ कि मेरे बगल वाले कमरे में शेर बैठा हुआ है, तो आप आकर के मेरे बगल वाले कमरे में देख लीजिए, अगर शेर मिलता है तो इसका मतलब मैं सच बोल रहा हूँ, अगर शेर नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब मैं झूठ बोल रहा हूँ। लेकिन अनुकूल परिस्थिति में जो झूठ बोला जाता है उसका पता लगाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये आपके जीवन में रच बस जाता है। और अक्सर तो इसका पता लगाना इसलिए भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि आप इसको बहुत पसंद करते हैं, स्वाभाविक रूप से ये आपका बहुत ही पसंदीदा चीज़ है। तो ये जो अनुकूल परिस्थिति में आप झूठ बोलते हैं, इंस्टिंक्टिव झूठ कहलाता है। ये आपके स्वभावगत स्वभाव में ही घुल मिल जाता है, इसलिए इसको स्वभावगत झूठ भी कह सकते हैं और इसीलिए इसका पता लगाना बड़ा मुश्किल होता है। स्वभावगत झूठ या इंस्टिंक्टिव झूठ जो अनुकूल परिस्थितियों में बोला जाता है, इसको परिस्थिति कितनी सुविधाजनक है और कितनी ज़्यादा सुविधाजनक है या कितनी कम सुविधाजनक है, इसके अनुसार भी इसको कैटेगराइज किया जा सकता है, वर्गीकृत किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर अगर परिस्थिति बहुत ज़्यादा अनुकूल नहीं है, थोड़ा बहुत अनुकूल है, तो किस प्रकार का झूठ आप बोलेंगे? जैसे मैं आपसे कहूं कि यूपीएसआरटीसी का फुल फॉर्म जानते हैं आप, तो आप कहेंगे कि भाई मुझे तो ये फुल फॉर्म नहीं आता। अब आप मेरे कनिष्ठ एम्प्लॉई हैं, तो मैंने आपसे कहा कि आप यूपीएसआरटीसी का फुल फॉर्म जानते हैं, तो उसके बाद मैंने आपको ये बताया कि यूपीएसआरटीसी का फुल फॉर्म होता है UP state road transport corporation. और उसके बाद फिर मैंने अपना बखान किया आपके सामने कि देखा मैं कितने डिटेल में चीज़ों को स्टडी करता हूँ, मैं कितने डिटेल में जो है चीज़ों का पता लगा पाता हूँ। और इसकी वजह यह है क्योंकि मैं चीज़ों को बड़ा अटेंशन देता हूँ। तो अब मैं अपनी तारीफ कर रहा हूँ, ये एक्चुअली मेरा अटेंशन वगैरह से कुछ मतलब नहीं है, लेकिन चूंकि मैं एक एडवांटेजियस पोजीशन में हूँ, आप मुझसे नीचे हैं रैंक में, मेरी परिस्थिति आपके तुलना में ज़्यादा अनुकूल है, इसलिए इसका फायदा अनजानेपन में ही उठा करके मैं बोल रहा हूं, लेकिन मैं ये झूठ आपके सामने बोल रहा हूं। अटेंशन से मेरा कोई वास्ता नहीं है। अगर मैं किसी और चीज़ का, मैं कहूँ आईसीबीटीयू का फुल फॉर्म बताइए, तो वो उतना ही मुझे भी नहीं आता है जितना कि आपको नहीं आता है, क्योंकि अटेंशन ना मेरे पास है ना अटेंशन आपके पास है, लेकिन चूंकि मैं एडवांटेजियस पोजीशन में हूँ, मेरी परिस्थिति अनुकूल है, इसलिए मैं थोड़ा आपको इसके बारे में बता पा रहा हूँ और इसका फ़ायदा उठा करके ये झूठ आपके सामने बोल दे रहा हूँ कि मैं ज़्यादा अटेंटिव हूँ और आप कम अटेंटिव हैं। जब परिस्थितियाँ बहुत ज़्यादा अनुकूल होती हैं तब फिर आप बिल्कुल दूसरे ही तरीके का झूठ बोलने लग जाते हैं। जैसे कि आप फिर कुछ इस तरीके का झूठ बोलते हैं, जैसे सामने कोई आदमी आपके आया, उसने कहा कि क्या ईश्वर है, तो आप पूरी बात बताते हैं कि हाँ ईश्वर है, बिल्कुल ईश्वर होता है, ईश्वर ऐसा होता है, ईश्वर ऐसा होता है, सारी बातें आप बताते हैं, पूरी थियरी आप उसको बता देते हैं। जबकि ईश्वर के बारे में ना आपको कोई जानकारी है, ना आपको कोई उसके लेना देना है, आप पूरा झूठ उससे बोल पाते हैं क्योंकि आपकी परिस्थिति बहुत ही ज़्यादा एडवांटेजियस है। तो एडवांटेजियस परिस्थिति में आप उस तरीके के झूठ बोलते हैं जिन चीज़ों के बारे में जाना नहीं जा सकता है। और जब आप उन चीज़ों के बारे में झूठ बोलते हैं जिनके बारे में जाना नहीं जा सकता, तो उस वक्त आपकी झूठ बोलते वक्त जो आपकी आवाज़ होती है वो आवाज़ भी बिल्कुल अलग तरीके की होती है। इनफैक्ट झूठ बोलते वक्त आपकी आवाज़ हमेशा बदल जाती है। लेकिन जब आप उन चीज़ों के बारे में झूठ बोलते हैं जिन चीज़ों के बारे में जाना नहीं जा सकता, तब आपकी आवाज़ बिल्कुल ही बदली हुई नजर आती है और उनको खास तौर से तुरंत पहचाना जा सकता है। अगर थोड़ी भी जागृति के साथ उसको देखा जाए तो उसको बिल्कुल पहचाना जा सकता है। <coughs> ऐसी यूनिवर्सिटियां जहां पर Humanities की पढ़ाई होती है, मानविकी शास्त्र की पढ़ाई होती है, वहां इस तरीके का झूठ बहुत बोला जाता है। ऐसी चीज़ों के बारे में थियरीज दी जाती हैं जिन चीज़ों के बारे में कोई थियरी देना संभव नहीं है, क्योंकि उन चीज़ों के बारे में जानना संभव नहीं। तमाम तरीके की थियरीज आप देखेंगे, जीवन के बारे में थियरीज, ईश्वर के बारे में थियरीज, एग्जिस्टेंस के बारे में थियरीज, एपिस्टेमोलॉजी की थियरीज, ऑन्टोलॉजी की थियरीज, अस्तित्व के बारे में थियरीज, ये सब पूरी तरीके से झूठ है। लेकिन इनको इस तरह का झूठ बताते रहते हैं लोग, झूठी थियरीज देते रहते हैं, क्योंकि उनकी परिस्थितियां बड़ी अनुकूल हैं इस प्रकार की थियरीज देने में, तो वो इस प्रकार की थियरीज देते रहते हैं। अब ये प्रश्न ये पैदा होता है कि जब आप जगत के अंदर रहते हैं तो फिर आप जगत के बारे में कोई थियरी नहीं दे सकते हैं, क्योंकि आप पार्ट हैं तो होल को आप देख नहीं सकते, तो आप कैसे कोई थियरी दे सकते हैं। तो अगर शास्त्र आपको कोई बात बता रहा है तो आप उसको शास्त्र की बात को सुने और उसके ऊपर विचार करें, ये एक अलग बात है। लेकिन आप खुद अपनी तरफ से कोई थियरी नहीं दे सकते, ना शास्त्र जो बात कह रहा है उसके ऊपर आप कोई अविश्वास व्यक्त कर सकते हैं, जैसे विज्ञान अविश्वास व्यक्त करता है, क्योंकि अविश्वास व्यक्त करने के लिए भी तो कुछ जानकारी होनी चाहिए। तो जब आप अविश्वास व्यक्त करते हैं तो भी आप झूठ बोलते हैं। तो वैज्ञानिक जब ब्रह्मांड के बारे में कोई बात बोलते हैं, कोई थियरी देते हैं, कंप्लीट टोटलिटी के बारे में जब कोई बात बोलते हैं तो वो भी एक झूठ बोलते हैं, क्योंकि टोटलिटी के बारे में आप किसी भी तरीके से पता नहीं लगा सकते। और जब वो फिलोसफर्स या दार्शनिक जो हैं वो टोटलिटी के बारे में कोई थियरी देते हैं, अपनी कोई थियरी, तो वो भी एक झूठ है, क्योंकि टोटलिटी के बारे में कोई थियरी दी नहीं जा सकती। तो वैज्ञानिक इसलिए झूठ बोलते हैं क्योंकि उनका अविश्वास एक झूठ है। शास्त्र जो बात बोलता है उसका विरोध करना एक झूठ है, क्योंकि उनके पास ऐसा कोई सबूत नहीं है जिससे उसको काटा जा सके उस बात को।
और दार्शनिक जो अपनी थियरी देते हैं वो थ्योरी भी एक झूठ है, क्योंकि थियरी देंगे कैसे, आप तो पार्ट हैं, तो होल के बारे में आप थियरी कैसे देंगे? आप तो हो, ये, ये तो कुछ इस तरीके की बात है कि आप मकान के अंदर रहते हैं और मकान बाहर से कैसा लगता है इसके बारे में आप कोई थियरी दें, जबकि आपको ये बाहर, अगर आपको बाहर घर से निकलना अलाउड नहीं है तो कैसे दे पाएंगे, क्योंकि आप तो बाहर निकल नहीं पाते हैं, बर्ड्स आई व्यू मिल नहीं पाता आपको, तो कैसे कोई थियरी दे पाएंगे। तो इस प्रकार जब हम बहुत ज़्यादा एडवांटेजियस सिचुएशन में होते हैं तो हम उन चीज़ों के बारे में झूठ बोलना शुरू कर देते हैं जिन चीज़ों के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। जितनी भी रिसर्च होती है दर्शन के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में, वो भी एक तरीके का झूठ ही है। शास्त्र जो बात कहता है वो बिल्कुल अलग है, शास्त्र को भी बीच में नहीं लाएंगे। शास्त्र, शास्त्र तो यूनिवर्सिटियों में पढ़ाया भी नहीं जाता। यूनिवर्सिटी की अपनी जो इंडिविजुअल टीचिंग है वो सब एक प्रकार का झूठ है, क्योंकि वो थियरी दी नहीं जा सकती, जैसा कि मैंने अभी कारण बताया आपको। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि ये झूठ अनजाने में, जाने अनजाने हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमें एक support system चाहिए होता है और ये हमारे ईगो को स्ट्रेंथन करता है। झूठ जब हम बोलते हैं तो ये हमारे अहम को शक्तिशाली बनाता है, स्ट्रेंथन करने का काम करता है हमारे ईगो को, जिससे हम दूसरे के ऊपर कंट्रोल कर पाते हैं और उनकी ज़िंदगी में इंटरफियर करके अपने आप को सुरक्षित बना पाते हैं और सुरक्षित महसूस कर पाते हैं। लेकिन आप चाहे कितनी भी कोशिश कर लीजिए, ईगो कभी सुरक्षित नहीं हो सकता, क्योंकि ईगो खुद एक झूठ है। जैसे अंतःकरण और चेतना दोनों के मिल जाने से ईगो पैदा हो जाता है, जैसे कि पान के और होठ के मिल जाने से लाल रंग पैदा हो जाता है, वैसे ही चेतना और अंतःकरण, माइंड और consciousness के मिल जाने से जो है ईगो पैदा हो जाता है। तो ईगो तो खुद एक रियलिटी नहीं है, क्योंकि दो चीज़ों के मिलने से ये अचानक पैदा हो गया है, इसका खुद कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। दोनों में से कोई, अगर ये खुद कोई रियलिटी होती तो दोनों में से किसी एक चीज़ को हटाने पर ये मौजूद रहता, लेकिन आप माइंड या consciousness किसी भी चीज़ को हटा दीजिए तो ईगो तुरंत चला जाता है। इसका मतलब ईगो रियलिटी नहीं है, ईगो एक झूठ है। और झूठ को, आप झूठ को सपोर्ट देने के लिए, सुरक्षित करने के लिए कितना भी सच, कितना भी झूठ बोल लें, वो कभी भी सुरक्षित नहीं हो सकता, क्योंकि वो खुद ही झूठ है। तो जितना आप झूठ बोलेंगे उतना ही आप थकते चले जाएंगे और उतना ही ज़्यादा एक झूठ के बाद आपको पचास झूठ और बोलने पड़ेंगे ईगो की सुरक्षा में, जो कि आपको बुरी तरीके से थका देता है। तो जब आत्मज्ञान की शुरुआत होती है तो यही बस support system हमें चेंज करना रहता है, बदलना पड़ता है ये support system. अभी जो ईगो की सुरक्षा कर रहे होते थे उसी को छोड़ करके अब एक दूसरा support system ले लेना होता है, जो कि आपकी प्रिस्टीन सेल्फ या आपके साक्षी रूपी सेल्फ के रूप में आपको मिलता है। और ये सेल्फ जो है आपको एक बड़ा support system देता है। तो ये कुछ वैसा ही है जैसे कि आप साइकिल की सवारी करते थे तो आपको साइकिल की सवारी छोड़नी पड़ेगी तभी तो आप मेट्रो ट्रेन में बैठ पाएंगे। तो आपको साइकिल जो support system देती थी आने जाने का, उसे आप छोड़ेंगे तभी तो आप मेट्रो में बैठ करके एक नया support system ले पाएंगे। तो झूठ को जब आप पकड़ पाते हैं और इसको रोक पाते हैं, तब आप एक नया support system पैदा कर पाते हैं। और यही नया support system पैदा करने के विज्ञान को हम कहते हैं आत्मज्ञान। धन्यवाद।